हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है Highway classes पर। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे लाभ हानि से पार्ट नंबर दो, और इसमें सिर्फ एक टाइप के प्रश्न का प्रयास करेंगे सीखने का। मतलब देखो, हमने कई बार कई बार चीज़ें पढ़ी हैं, हम एक टाइप वाइज ले चलेंगे, ठीक है। एक टाइप का होगा, उससे रिलेटेड दस पाँच क्वेश्चन होंगे, फटाफट उनसे रिलेटेड कर जाएंगे। एक बार में सीख जाएंगे तो उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो फटाफट लगेंगे। अब देखिए, आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, ये सिर्फ सीरीज है, ये हमारे टीचरों के लिए तो ये महारत हासिल होने वाला है इसमें, क्योंकि यहाँ पर आपको हर टाइप के सवाल और अलग-अलग टाइप हम आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जिनसे पहले अगर आपने percentage, number system, LCM HCF, अनुपात समानुपात, भिन्न, दशमलव भिन्न, सरल सरलीकरण, ये जब कुछ भी नहीं पढ़ा हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाइए। हमने वहां पर आपको UP TET and S TET, C TET for 2021 के लिए हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप जाइए उस लिंक पर क्लिक करिए और पूरा देखिए। और पहली बात तो यह है कि अगर आप इस पार्ट नंबर दो पर आए हो लेक्चर देखने हमारा लाभ हानि से, तो लाभ हानि से पार्ट नंबर दो मत देखना, पहले पार्ट नंबर वन देखना, उसके बाद में ये लेक्चर देखना पार्ट नंबर दो। क्योंकि बताएं, जो पार्ट नंबर एक है ना, वो पूरी लाभ हानि की जान है, ठीक है जी। हाँ, लाभ हानि की जान है, तो उसमें क्या है, पूरा निचोड़ हमने वहीं पर बता रखा है कि लाभ हानि में अच्छा होना क्या है, पूरा बेसिक। और जब हम यहाँ अप्लाई करेंगे तो वो चीज़ें आपको सीखने में समस्या हो जाएगी। वहां पर हमने थ्योरी भी पढ़ाई है और दस क्वेश्चन वहां पर दमदार लगवाए हैं उसी से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए वहां पर आप इसको चीज़ को डिस्कस कर लेना है। हालांकि कल जो हमने बताया था उसका एक सार हम आपको यहाँ पर थोड़ा सा ले चलेंगे, फिर हम क्वेश्चन लगाएंगे उस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। तो एक चीज़ कल हमने आपके साथ डिस्कस की थी, हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है लाभ और हानि, ठीक है। लाभ और हानि पढ़ेंगे, और लाभ और हानि में विशेष टाइप का सवाल जो है वो बनता है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एक चीज समझ लो, अगर हमको कहीं पर सीपी दिख जाए, मींस क्रय मूल्य दिख जाए, तो अगर इस पे हमको लाभ और हानि लेना हो तो लाभ हानि कैसे लेंगे? आप ऊपर सौ प्लस माइनस यक्स अपॉन सौ ऐसे लेंगे लाभ हानि, ठीक है, ध्यान रखना है। अगर आपने लाभ हानि ले लिया तो इससे हमें मिलेगा क्या, फिर ये एसपी बन जाएगा। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखो कि अगर आपने क्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो आपका वो विक्रय मूल्य बन जाएगा। क्या बन जाएगा? विक्रय मूल्य। ये चीज़ आप ध्यान रखना, वो विक्रय मूल्य बन जाएगा। और सुनो, अगर आपके पास सेलिंग प्राइस है, यानी कि विक्रय मूल्य दिया गया है, बेचा हुआ मूल्य दिया गया है, और इस पर आपको लाभ लेना हो चाहे हानि लेना हो, तो सौ आपका ऊपर रहेगा, बटे में रहेंगे सौ प्लस माइनस यक्स। ये चीज़ हम कल डिस्कस कर चुके हैं। तो इस प्रकार से विक्रय मूल्य पर लाभ हानि ली जाती है और क्रय मूल्य पर लाभ हानि इस प्रकार से ली जाती है। और ध्यान रखें, अगर आपने विक्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो वो क्रय मूल्य बन जाएगा। तो फिर तो वही बात हो गई कि हम क्रय मूल्य पर लाभ हानि लेंगे विक्रय मूल्य बन जाएगा, और विक्रय मूल्य पर लाभ हानि लोगे तो क्रय मूल्य बन जाएगा। ये सिस्टम समझ लो, ये चैन है ये एक।
अगर आपने विक्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो वो क्रय मूल्य हो जाएगा, और क्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो वो विक्रय मूल्य हो जाएगा, विक्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो वो क्रय मूल्य हो जाएगा, और क्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लिया तो वो विक्रय मूल्य हो जाएगा। ये चीज गांठ बांधो, ठीक है, ये आप ध्यान रखो इस चैन को। हाँ, तो इसी पर आधारित हम लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। तो चलिए आइए हम लोग आज के अपने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं और सीखते हैं, ठीक। और अगर सेशन अच्छा लगा करे तो सब लोग धुआंधार जो है शेयर करो फटाफट, हम लोगों को हंड्रेड के पर पहुंचना है और फिर देखना हम आपके लिए क्या बेहतरीन क्लासेस का शेड्यूल फिक्स करते हैं। तो बहुत ही जल, जल्दी हम लोग थोड़ा सा मेहनत दम लगाकर, और हम भी लगाए हैं दम और आप भी लगाइए पढ़ने में दम, और थोड़ा सा शेयर करते रहो दबा के अपने दोस्तों के साथ में, और उनसे शेयर करवाओ पढ़ने वाले सिर्फ बच्चों को, ज़्यादा फालतू नहीं, पढ़ने वाले को शेयर करो जो पढ़ने में रुचि रखता हो, जिनको मैथ्स सीखने में इंटरेस्ट हो। किसी भी एग्जाम्स के लिए आप तीस में तीस, बीस में बीस, पचास पचास, चालीस चालीस टारगेट सेट करने वाले ऐसे बच्चे हो, उनके पास धड़ाधड़ भेजो तो मजा आएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं आज का पहला अपना जो क्वेश्चन है, लेकिन पूरा लाभ हानि में हम क्वेश्चन के नंबर एक सीरियल से डालते चलेंगे। पीछे दस नंबर हमने क्वेश्चन करा दिया है, अब जो हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे वो क्वेश्चन नंबर ग्यारह से स्टार्ट करेंगे। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन को इस प्रकार से है, एक वस्तु बीस परसेंट के लाभ पर बेचने पर, बीस परसेंट लाभ पर तीन सौ रुपए में बेची गई, यदि वह दो सौ पैंतीस रुपए में बेची जाती तो हानि प्रतिशत क्या होती है। अब देखना, अरे एक वस्तु है बीस परसेंट के लाभ पर तीन सौ रुपए में बेच दी गई है, यानी कि उसको आपको क्या दिया गया है, सेलिंग प्राइस कितना, तीन सौ रुपए, और लाभ कितना हुआ है इस पर, लाभ हुआ है इस पर जो है हमको लाभ दिया है बीस परसेंट, ठीक है, बीस परसेंट लाभ है। और फिर वो व्यक्ति क्या चाहता है, कह रहे हैं फिर हमने इस व्यक्ति को पता, फिर हमने इस व्यक्ति को जो है इस वस्तु को हमने कितने में बेचा, दो सौ पैंतीस में। अब आप बताओ तीन सौ रुपए की चीज दो सौ पैंतीस में बेचोगे, मतलब पहले तीन सौ रुपए में बेच रहे थे, अब दो सौ पैंतीस में बेच रहे हो, हो सकता है लाभ हो रहा हो हानि हो रहा हो, ये पता कैसे चलेगा बताओ। अच्छा कोई कहेगा यार तीन सौ रुपए में बेच रहे थे, दो सौ पैंतीस की बेच रहे हो तो हानि होगी, ये पक्का थोड़ी ना कह सकते हो। क्या पता चीज जो है पचासी रुपए में आ रही हो, पचास रुपए में आई हो, तीन सौ में बेच रहे हैं, अब भी वो कह रहा है हम दो सौ पैंतीस में बेचेंगे, क्या पता लाभ हो रहा है कि हानि हो रही है, कैसे पता चलेगा। ये पता करो कि वस्तु कितने में खरीदी गई है। जैसे अगर ये पता चल जाए अरे ये तो वस्तु जो है जो है ढाई सौ रुपए में खरीदी गई थी और तीन सौ रुपए में बेच रहे थे, तब तो बीस परसेंट का लाभ हो रहा था, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब तो तुम ढाई सौ रुपए की चीज दो सौ पैंतीस में चिल्लाओगे तो फिर तो घाटा होना ही है। यही हम वो सवाल हमसे पूछ रहा है कि बताओ भैया कि कितने परसेंट की हानि हो जाएगी, पहले ये पता करो कि खरीदी कितने, कैसे पता करोगे? जब सेलिंग प्राइस दिया गया हो, मतलब तीन सौ रुपये सेलिंग प्राइस है, यानी कि जब विक्रय मूल्य दिया गया हो तो लाभ हानि लेना हो तो सब लोग पहले दिमाग लगा दो, सौ तो ऊपर रहेंगे गुणे में, और बटे में लाभ हो चाहे हानि, लाभ होगा तो हम जोड़ देंगे, मतलब एक सौ बीस कर देंगे, अगर यही हानि होती तो घटा देते, ठीक है। काट दो, तीन एक कम तीन, तीन चक्कू बारह, और ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा और चार से काट दोगे तो यहाँ पच्चीस आ जाएगा और पच्चीस गुणे दस दो सौ पचास। एकदम उसे देखो, मैंने मुंह से बोल दिया कि ढाई सौ में खरीदी गई हो, अरे ढाई सौ में खरीदी गई थी, है तो इसका मतलब क्रय मूल्य क्या आ चुका है दो सौ पचास। पता कैसे चला यही क्रय मूल्य है? अरे भाई अभी समझाया था, ये तीन सौ पर हमने लाभ हानि ले लिया तो क्रय मूल्य हो जाएगा। ये तीन सौ क्या था? विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य पर अगर तुम लाभ हानि ले लोगे तो क्रय मूल्य बन जाएगा, क्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लोगे तो विक्रय मूल्य बन जाएगा, विक्रय मूल्य पर लाभ हानि ले लोगे क्रय मूल्य बन जाएगा, क्रय मूल्य पर लाभ हानि लोगे विक्रय मूल्य बन जाएगा। ठीक है, इस फंडे को रटो, अरे इस फंडे को रटो। हम तुम्हें जगह जगह पर अगर ट्रिक जो है देने लगे ना तो एक चैप्टर में बीस टाइप है, बीस ट्रिक हो गई, चैप्टर बीस, चार सौ ट्रिकें हो गई तुम्हारे जो है याद करे नहीं होंगे। चार सौ तुम्हें साइंस के फैक्ट नहीं याद होंगे, चार सौ तुम्हें फैक्ट जीएस के नहीं याद होंगे। अगर एकदम से पूछा जाए चार सौ फैक्ट भाई मैथ की कैसे याद कर पाओगे? ठीक है, ध्यान रखो यहाँ पर ढाई सौ रुपये में खरीदी गई। अच्छा, यही सवाल कह रहा है कि अगर वस्तु दो सौ पैंतीस में बेची जाए तो कितना घाटा हो जाएगा? घाटा तो हो गई। अब दो सौ पचास रुपये की चीज़ दो सौ पैंतीस में बेचोगे तो कितने की हानि होगी? हानि प्रतिशत पूछा गया हमको, तो हम बताएंगे यार दो सौ पैंतीस में बेच रहे हो दो सौ पचास की चीज़, पंद्रह का घाटा हमको यहीं पर दिख रहा है। और कितने पर, हमेशा याद रखो, हमेशा जितने पर वस्तु खरीदी गई होती है यानी कि सीपी बटे में रहता है, तो दो सौ पचास में खरीदी गुणे में लगाएंगे सौ, तो एक जीरो से एक जीरो यहाँ कटा, पाँच तिया सॉरी पचम पच्चीस और पाँच तिया पंद्रह, और पाँच से काट दो पाँच दूनी दस, तो तीन दूनी छः, यानी कि छः प्रतिशत की यहाँ पर हमको हानि देखने को मिलेगी। इसका राइट आंसर है छः परसेंट की हानि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अब हम लोग दो डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर दो, सॉरी दो नहीं मतलब बारह, मतलब आज का क्वेश्चन नंबर दो है, वैसे तो लाभ हानि का बारह नंबर है। तो एक आदमी एक आदमी अपना ठेला सात सौ बीस रुपए में बेचे तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि होगी। पच्चीस परसेंट लाभ के लिए विक्रय मूल्य क्या होगा? मेन क्वेश्चन जो है आज का यही है। ठीक है, वो तो एक बेसिक था क्वेश्चन जो हमने कल की टाइप पर भी आधारित था, आज की टाइप पर भी आधारित है। मेन क्वेश्चन अब यहां से शुरू हो रहा है। कह रहे हैं यही टाइप हम आपको आज फिनिश कराने वाले हैं कि एक आदमी अपना ठेला सात सौ बीस रुपये में बेच रहा है। ठीक है, सात सौ बीस रुपये में क्या है बेच रहा है, मतलब सेलिंग प्राइस दी गई हमको सात सौ बीस रुपये में बेच रहा है, और तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि हो रही, मतलब सात सौ बीस में बेचने पर उसको हानि है कितने की, पच्चीस परसेंट की। ठीक, अच्छा वो चाहता है पच्चीस परसेंट लाभ के लिए विक्रय मूल्य क्या होगा, वो पच्चीस परसेंट का लाभ लेना चाहता है। ठीक, तो कितने में बेचे, मतलब सेलिंग बताना है, सेलिंग प्राइस। अब देखो विक्रय मूल्य देकर विक्रय मूल्य पूछें या क्रय मूल्य देकर क्रय मूल्य पूछें, जैसा भी पूछें कोई दिक्कत नहीं है, बस हम लोग अपने एक तरीके पे चलेंगे। देखो इसका एक ट्रिक भी है, मतलब शॉर्टकट है, फार्मूला भी है, आप ऐसे कर लीजिए, लेकिन हम आपको बेसिक बता रहे हैं। बेसिक में भी बड़ा जबरदस्त वाला बेसिक, मतलब बहुत ही डेंजर, ठीक है, जो ट्रिक को भी मात दे दे। देखो कैसे, <coughs> देखिए कैसे, सबसे पहले यहाँ समझो, अब आप देखो हम पहले आपको क्या करेंगे, बेसिक से बताएंगे, बिल्कुल समझो। जैसे अब आपसे पूछा गया सेलिंग प्राइस क्या होगा, वो तो अलग की बात है, जो भी पूछा होगा ऑटोमेटिक निकल आएगा। जैसे देखो सेलिंग प्राइस हमको दिया गया सात सौ बीस रुपए, तो ये हमने सात सौ बीस लिख लिए। अब बीस, पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है। अब बताओ जब विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट की हानि होगी तो कैसे विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट हानि लोगे, तो हम तो गुणा लगाएंगे और सौ ऊपर लिख लेंगे। क्यों? क्योंकि चाहे हो लाभ चाहे हो हानि, आपको विक्रय मूल्य दिया गया होगा तो लाभ हानि बटे में लेना पड़ेगा। लाभ हो रहा तो जोड़ दो, हानि हो रही तो सौ में तो घटा दो। यहाँ तो पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है, इसका मतलब हम यहाँ पच्चीस घटा देंगे और ये आ गया पचहत्तर। अगर आप इसको पूरे को सॉल्व कर लोगे, आप पता है इस पूरे का क्या नाम है? इस पूरे का नाम बाबू सीपी है। क्या है? सीपी कटियार नहीं, सीपी सिंह नहीं। तो यहाँ पर ध्यान है, इनका नाम सीपी है, मतलब कॉस्ट प्राइस है। जैसे देखो विक्रय मूल्य दिया गया था, ये सात सौ बीस क्या है, ये देखो विक्रय मूल्य है, और विक्रय मूल्य पर आपने लाभ हानि ले लिया, बोलो क्या बना? क्रय मूल्य बना। बना कि नहीं बना? अच्छा चाहो तो यहाँ से कहानी खत्म हो सकती है, कल यहीं तक सवाल थे, अब इसके आगे एक पायदानाज सवाल है। अच्छा ये क्रय मूल्य है, अब वो कह रहा है कि हमें पच्चीस परसेंट का लाभ लेना है। अच्छा लाभ हानि किस पर होती है? लाभ हानि क्रय मूल्य पर होती है। क्रय मूल्य हमने निकाल लिया, इसी का नाम क्रय मूल्य है। पूरे गोले में है, सात सौ बीस का नाम क्रय मूल्य नहीं है ना, सौ बटे पचहत्तर का नाम क्रय मूल्य, पूरे सिस्टम का नाम क्रय मूल्य है। और क्रय मूल्य पर लाभ हानि लेनी है पच्चीस परसेंट की। क्रय मूल्य पर चाहे लाभ लेना हो चाहे हानि लेनी हो, गुणे लगाओ, लाभ हानि सब ऊपर ही लिया जाता है। तो पच्चीस परसेंट का लाभ मतलब एक सौ पच्चीस बटे में सौ। तो अब ये बाबू क्या बन चुका है, ये पूरा, ये पूरा, इस पूरे का क्या नाम है, इस पूरे का नाम भैया एक क्वेश्चन हमें समझा लेने दो शुरू का, फिर देखना कैसे ये सारे क्वेश्चन उड़ते चले जाएं। शुरू का एक क्वेश्चन समझा लेने दो, जिनको बाबू लोगों को आता है, जिनको समझदार लोगों को आता है, थोड़ा सा धैर्य बनाएं, चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ लो, कभी भी ज़िंदगी में गलत ना होने पाए ऐसे समझो, ठीक है। अगर ट्रिक शॉर्टकट भूल भी गए तो भी सवाल उठ जाए, ऐसे समझो। आज मुझे तीन चार साल पढ़ाते हुए कभी कॉपी किताब रिवीजन करने नहीं, क्योंकि दिमाग में ऐसे सेट ही कर दिया है, क्या अब उसमें रिवीजन करें। अब चाहे इस टाइप के बीस सवाल आ जाए, पचास सवाल आ जाए, क्या लेना देना है, है ना। तो इसी हिसाब से पढ़ो भाई। तो देखो लॉकडाउन में एक साल तो हमने पढ़ाई नहीं की, बाहर चले गए, है ना, तो पूरा अरेंजमेंट करना था सारी चीज सिस्टम का, मैथ नहीं देख पाए, तो फिर क्या भूल गए? नहीं, कोई पचास साल बाद पूछे हम नहीं भूलने को, क्योंकि कॉन्सेप्ट ही इस तरीके से बैठे हुए हैं, कैसे भूल जाएगा कोई। तो इसीलिए देखिए, तो हम वही चीज़ हम आपके दिमाग में जो है डालना चाह रहे हैं, और बहुत ही स्पीड से ये चीज़ होती है, फार्मूले से स्पीड से, ठीक है। बेसिक जरूर है, बेसिक का भी बेसिक मतलब समझ रहे हो, ट्रिकों का भी ट्रिकों है ये। हाँ तो देखो बस अब ये एसपी बन चुका है और पूछा क्या गया था आपको, एसपी पूछा गया था, इसका मतलब हमको बस कैलकुलेशन करनी है। यहाँ से देखो कैलकुलेशन में क्या होता है, सौ से सौ कट गए, ठीक है, पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन से अगर आपने काट दिया तो ये चौबीस आ जाएगा और ये जीरो हो जाएगा। और देखो पाँच गुणे चौबीस, पाँच गुणे चौबीस होते हैं भैया, चौबीस पंचे होते हैं एक सौ बीस, और ये वाला जीरो चौबीस वाला ये लो बारह सौ आंसर आ गया। मतलब उसका जो विक्रय मूल्य है वो बारह सौ होना चाहिए। देखो अगर आप एस पी सात सौ बीस था तब तो लाभ पच्चीस परसेंट का हो रहा था, लेकिन वो चाहता है कि सॉरी हानि हो रही थी पच्चीस परसेंट की, वो चाहता है लाभ पच्चीस परसेंट हो जाए, तो सात सौ रुपये की चीज़ बारह सौ में बेचोगे, सात सौ बीस रुपये की चीज़ बारह सौ में बेचोगे तभी ये चीज़ हो पाएगी। तब देखो अब देखो पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है, कुछ नहीं करना। अच्छा एक इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, वैसे इस सवाल को लगाना हो तो कैसे लगेगा, देखो एकदम से, जैसे हमने 720 दिया, कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में घुस गया, 720 विक्रय मूल्य था तो हमने फटाक 100 लिखा, 25% की हानि है तो फटाक से 75, और ये क्रय मूल्य बन चुका, दिमाग में बातें सेव हो चुकी हैं, और क्रय मूल्य 25% का लाभ है यानी कि 125/100। ये सवाल, ये कॉन्सेप्ट सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होता, पूरे लाभ हानि में यही चलेगा। देखो 100 से 100 कट दिया, पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस पंचे एक सौ बीस, तीन से काट दिया तो ये चौबीस और दो सौ चालीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस और ये जीरो, तो 1200 इसका राइट आंसर हो जाता है। आइए इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है वो भी समझ लो। पहला क्वेश्चन है इसलिए हमें समझा लेने तो ठीक है। पहला क्वेश्चन आपसे विक्रय मूल्य पूछा गया था, विक्रय मूल्य ही निकल के आया है। तो देखो इसका जो है शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसके फार्मूला शॉर्ट ट्रिक हम आपको बताते हैं। वैसे शॉर्ट ट्रिक की कोई जरूरत नहीं, शॉर्ट ट्रिक यहीं से बनी है। अब देखो आपसे अगर आपसे विक्रय मूल्य देकर विक्रय मूल्य पूछें तो करना क्या है, गिवन वैल्यू, गिवन वैल्यू यानी कि दिया गया मान गुणे में बटे में। अब देखो दिया गया मान बटे सौ प्लस माइनस वाई और बटे सौ प्लस माइनस एक्स, ठीक है, और ये एक्स वाई जहां परसेंटेज में है, ठीक। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो गिवन वैल्यू क्या है, तो गिवन वैल्यू थी सात सौ बीस रुपए, तो यहाँ सात सौ बीस रख दिया गुणे में। अब ध्यान रखना है ये वाई जो है ये वो है सेकेंड वैल्यू, यानी कि जो सेकेंड मतलब दूसरी बार जो कहा गया हो। जैसे इस पूरे सवाल को अगर आप पढ़ेंगे तो ये इस पूरा सवाल ये कह रहा है कि एक वस्तु को सात सौ बीस रुपए में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है, मतलब ये पहली बार बोला गया, और पच्चीस परसेंट लाभ लेने के लिए मतलब ये दूसरी बार बोला गया, मतलब दूसरी बार वाला पहला लिखना है। कई बार ये दूसरी बार वाला ही पहली बार दे दिया जाता है तो लोग गड़बड़ हो गया। इसीलिए कह रहे हैं भाई सही समझो, है ना, इसीलिए कह रहे हैं सही से समझ लो कॉन्सेप्ट को, नहीं तो फिर ऐसे हो जाएगा। और ऐसे हो ही जाता है सभी का, क्योंकि उनको पता है ये चीज़ दी गई थी कि दूसरी बार दिया गया हो, वो पहले रख दो शॉर्ट ट्रिक में लगाए, और तुम तो लगाए शॉर्ट ट्रिक में, लेकिन सही तो नहीं हुआ एग्जाम के हिसाब से, तो चूंकि वो वैल्यू उसने पहले ही रख दी थी, लैंग्वेज ऐसे सवाल घुमा के देगा, वो ऐसे कहेगा नहीं कि सात सौ बीस रुपये में पच्चीस परसेंट का लाभ, वो शुरू में ऐसे कर देगा पच्चीस परसेंट लाभ लेने के लिए एक वस्तु का बीच विक्रय मूल्य सात सौ बीस था जिस पर पच्चीस परसेंट हानि हो गई, लोग पहले ये दे दिया बाद में ये दे दिया, आप घूमो। तो इसीलिए कह रहे हैं पूरा बढ़िया समझ लो। अब यहाँ पर वो वैल्यू होगी जो सेकंड बार हो जाएगी, या, या इसको हम अपनी तरफ से और मॉडिफाई कर दें तो हम ये कहेंगे जिस पर ज्यादा जोर लगता हो या जो पूछा जाए, ये लिखो जो पूछा जाए, जो, जो वैल्यू पूछा जाए, मतलब जिस पर पूछा जाए। अब देखो पूछा किस पर गया, पूछा किस पर गया, सवाल पढ़ने से पता चल जाएगा। एक वस्तु को सात सौ बीस रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि होती है, पच्चीस परसेंट लाभ लेने के लिए किस कितने में बेचना पड़ेगा, पच्चीस परसेंट लाभ लेने के लिए, मतलब किस पर पूछा गया, पच्चीस परसेंट पर पूछा गया है, तो जिस पर पूछा जाए वो यहाँ लिखना है। और पच्चीस परसेंट लाभ है कि हानि, लाभ है तो एक सौ पच्चीस। और दूसरे जो पहली बार परसेंटेज दिया था वो क्या था, पच्चीस परसेंट हानि, हानि को हम लोग घटाते हैं यानी कि पचहत्तर हो जाएगा। वही वैल्यू आई जो अभी हमने सॉल्व करते थे, पच्चीस या पचहत्तर और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन से काटोगे बहत्तर को तो चौबीस आएगा और ये वाला जीरो, चौबीस पंचे होते हैं एक सौ बीस और ये दो सौ चालीस वाला जीरो, तो बारह सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आई होप दोनों बातें समझ में आई हैं, दोनों ही बड़ी खूबसूरत तरीके से हमने बताने की कोशिश की है। तो चलिए अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन लगाते हैं, ऐसे ही तीसरा लगाएंगे, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, दसवां तक लगाएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह डिस्कस करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही सवाल है, लैंग्वेज चाहे जितनी बड़ी हो चाहे जितनी छोटी हो, आप ध्यान रखें एक वैल्यू दी गई हो विक्रय मूल्य में और दूसरी वैल्यू दो बार परसेंटेज दिया गया हो और कुछ इस हिसाब की लैंग्वेज हो जिस हिसाब से हम करवा रहे हैं, तो आपको ऐसे ही करना है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर तेरह, एक व्यापारी ने अपनी लागत कीमत पर 40% लाभ जोड़ने के बाद अपनी वस्तुओं की विक्रय जो है कीमत सात सौ रुपये निर्धारित की, यानी कि विक्रय मूल्य कितना, सात सौ रुपये यानी कि निर्धारित किया, एस पी सात सौ रुपये। कब, चालीस परसेंट लाभ, चालीस परसेंट लाभ जोड़ने के बाद वस्तु विक्रय कीमत जो है सात सौ रुपये निर्धारित की। कीमत की, कीमत के इस स्तर को बिक्री बहुत कम थी, मतलब जो उसने एक व्यक्ति ने क्या किया, सात सौ बीस रुपये निर्धारित किया बेचने को माल, चालीस परसेंट लाभ जोड़कर अपना, ठीक है, तो लेकिन इस बार जो है सेल ही नहीं हुई। अब जाहिर सी बात है, जैसे ये मार्कर सौ रुपये का है, हम इसको जो है इतना लाभ जोड़ दें, कहें मार्कर हज़ार रुपये लोग है तो कोई यहाँ दिखाई देगा, कोई नहीं दिखाई देगा। तो वो कह रहा है कि यहाँ तो कोई आए नहीं, तो वो कह रहा है कि ऐसा करो कि बहुत कम जो है बिक्री बहुत कम हुई, तो उसने कहा अतः उसने दस परसेंट लाभ पर विक्रय कीमत तय की। उसने कहा अच्छा ऐसा करो चालीस परसेंट लाभ ना जोड़ो, दस परसेंट लाभ जोड़ो। दस परसेंट लाभ पर विक्रय कीमत तय करने का निर्णय लिया, तो नई विक्रय मूल्य कीमत बताइए। तो वो कह रहा है कि हमने दस परसेंट लाभ, लाभ कितना है, दस परसेंट लाभ लेना चाहता है, विक्रय मूल्य बताओ क्या हो जाएगा। तो देखो पहले तो हम अपना तरीका बताएंगे भाई, ठीक है, चूंकि हमें बहुत अच्छा लगता है। तो सबसे पहले आपको सेलिंग प्राइस दिया गया सात सौ रुपये, ठीक है। अब जब सेलिंग प्राइस दिया जाएगा तो गुणे में लगाएंगे ऊपर सौ और जोड़ घटाकर नीचे लिखेंगे, चाहे लाभ लेना चाहे हानि। तो चालीस परसेंट की लाभ लेनी है तो एक सौ चालीस फिर लगाएंगे गुणे। अब ये पूरा सीपी नहीं, एसपी नहीं, सीपी बन चुका है, मतलब सात सौ रुपये तो एसपी था, लाभ हानि ले लिया पूरा, एस जो है सीपी बन गया। अब क्रय मूल्य पर लाभ हानि लेना है दस परसेंट का, तो क्रय मूल्य पर लाभ हानि ऊपर लिया जाता है। ये हमेशा गांठ बांधो, किसी के बच्चे के दिमाग में ज़्यादातर घुसती नहीं है। अगर आपके दिमाग में ये बात घुस गई है तो आप अपने आप को भाग्यशाली समझिए, क्योंकि इतनी ही बात आपके दिमाग में नहीं जाती है कि हम मान चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि लाभ हानि क्रय मूल्य पर लेनी हो तो ऊपर लो और विक्रय मूल्य पर लेनी हो तो नीचे लो। ये बात हम आपको समझा रहे हैं, यहीं पर समझ जाओ तो अच्छा है। तो सौ से सौ कटे, जीरो से जीरो कट गया, चौदह पंचे सत्तर होता है, ये आप सभी जानते हैं, ये वाला जीरो बच ही जाएगा, और ग्यारह गुणे पाँच, ग्यारह पच्चे पचपन, और ये वाला जीरो, इसका राइट आंसर आ गया पाँच सौ पचपन, यानी कि आप पाँच सौ पचास, सात सौ रुपये की चीज़ को आप पाँच सौ पचास में बेचोगे, बाद में ले लेगा, दस परसेंट लाभ जोड़ के आराम से ले लेगा। तो बस यही अपना राइट आंसर है, यानी कि विक्रय मूल्य। अच्छा आपको प्रूफ भी करा देते हैं। देखो हमको सात सौ बीस, सात सौ रुपये दिया था, ये विक्रय मूल्य था, हमने लाभ हानि ले लिया, क्रय मूल्य बन गया, और क्रय मूल्य पर फिर लाभ हानि ये वाला ले लिया, फिर ये विक्रय मूल्य बन गया, और हमसे पूछा भी विक्रय मूल्य था। अच्छा ट्रिक क्या थी? ट्रिक ये थी कि जब आपको सेलिंग मतलब सेलिंग प्राइस देकर सेलिंग प्राइस ही पूछे, जैसे सात सौ बीस रुपये ये गिवन वैल्यू है, और जिस पर पूछा जाए वो पहले लिख लेंगे, दस परसेंट लाभ है तो एक सौ दस, और जो दिया जाए पहली बार में वो नीचे रहेगा, तो चौदह परसेंट का लाभ था पहली बार तो एक सौ चालीस। लाभ होगा हमेशा सौ में जोड़ो, हानि होगा हमेशा सौ में से घटाओ, जो जीरो जीरो काटो, चौदह पंचे सत्तर, और ये वाला जीरो तो ग्यारह पचे पचपन, और ये जीरो, पाँच सौ पचास इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये ऐसी चीज है आगे भी काम आएगी, ठीक है, वो तो हम आपको कर रहे हैं फर्ज से जो है उड़ा रहा है, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखो एक वस्तु को चार सौ पचास रुपये में बेचने पर मुझे बीस परसेंट की हानि होती है, बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए मुझे वस्तु को कितने रुपए में बेचना चाहिए? बिल्कुल सेम सवाल है, इसी टाइप के सारे सवाल हैं। एक वस्तु को चार सौ पचास रुपये में बेचने पर, अब हमें लगता है लिखने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये वाली वस्तु जो है वो सेलिंग प्राइस है। चार सौ पचास रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है। अब चाहे लाभ हो चाहे हानि हो, इससे में कोई लेना देना नहीं, हम बटे में करेंगे। बीस परसेंट हानि हो रही है तो हम लोग अस्सी लिखेंगे, समझ घटा देंगे। अब ये पूरे सिस्टम को जो कहा जाएगा, ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये इसका नाम अब सीपी है, ठीक है, क्रय मूल्य है। अब कह रहे हैं कि हमें बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए वस्तु को कितने रुपए में बेचना चाहिए। अगर इसी वस्तु को आप बीस परसेंट लाभ पर बेचना चाहोगे तो कितने में, एक सौ बीस बटे सौ। ये एक सौ बीस ऊपर क्यों कर लिए, यहाँ से नीचे क्यों कर लिए, इसका जवाब आप लोगों के पास आ चुका है। क्योंकि ये विक्रय मूल्य था, अब ये पूरा क्रय मूल्य बन चुका है, तो क्रय मूल्य वाली कंडीशन लगाएंगे, ठीक है। अब सौ से सौ कट गया, और बीस से अगर काट दें तो पहली बात जीरो से जो जीरो काट दो, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, हमारे पास बचा क्या बता साढ़े चार सौ और गुणे में तीन बटे में दो, दो से यहाँ काट दो, चलो दो दूनी चार, फिर दो दूनी चार और दो पंचे दस। अब यहाँ गुणा कर लो, पच्चीस तिया पचहत्तर और तीन दूनी छः, छः सौ पचहत्तर राइट आंसर हो जाएगा। कितना? छः सौ पचहत्तर राइट आंसर है। ठीक है जी, ये राइट आंसर। अच्छा ट्रिक क्या थी? ट्रिक थी गिवन वैल्यू यानी कि चार सौ पचास, जो दूसरी बार में कहा जाए, दूसरी बार में कहा था बीस परसेंट का लाभ यानी कि एक सौ बीस, पहली बार में कहा गया था अस्सी परसेंट, तो यहाँ बट अस्सी, वही सेम कंडीशन आती है। देखो सौ से सौ कट जाएगा तो एक सौ बीस ऊपर गुणे में है, बटे में अस्सी है ऊपर, ये देखो बिल्कुल सेम वही कंडीशन है, आप सॉल्व करेंगे तो आपका यही आंसर आएगा। क्योंकि हमें आगे का भी दिखता है कि आगे कौन सी चीज़ें हमें आराम करने वाली है, तो उसी हिसाब से हम गाड़ी को ले चलेंगे। अभी हमें आगे दिख रहा है कि कहाँ पे गड्ढा है। तो अगला क्वेश्चन है कि एक वस्तु को दो सौ चालीस रुपये में बेचने पर किसी व्यक्ति को दस परसेंट की हानि होती है। अब देखो यहीं पर कहानी रोक लो, तो दो सौ चालीस रुपये में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है तो सौ ऊपर रहेगा और दस परसेंट हानि हो रही है तो नब्बे नीचे आ जाएगा। अगर लाभ हो रहा होता तो एक सौ दस लिख देते यहीं पर। ठीक है, अब ये पूरा क्या बन चुका है, क्रय मूल्य पूरा यहाँ तक। अरे भाई जहां तक सीखने जाओगे वहां तक नहीं छोड़ेंगे। देखो दस परसेंट हानि ले ली अब हमने, और वह वस्तु किस मूल्य पर बेचें कि बीस परसेंट का लाभ हो, मतलब इस खरीदी हुई मूल्य को, मतलब सीपी है ये। अब चाहे तो आप यहीं पर पूरा सॉल्व कर लो, फिर सीपी निकाल लो, फिर करो, नहीं नहीं ऐसा नहीं करना है। ये पूरा सीपी आ चुका है, अब इसी सीपी पर हमको क्या करना है, बीस परसेंट का लाभ लेना है। तो हम लाभ कैसे लेंगे सीपी पर, एक सौ बीस बटे सौ। हमेशा क्रय मूल्य पर लाभ कैसे लिया जाता है, ऊपर अंश में। विक्रय मूल्य पर लाभ कब लिया जाता है, हर में, याद हो चुका होगा। ठीक है, सौ से सौ काट देंगे, जीरो से जीरो काट देंगे, तीन तिया नौ, तीन चक्कू बारह, तीन अठे चौबीस, आठ चक्कू बत्तीस, और ये वाला जीरो, तो तीन सौ बीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब जिस व्यक्ति को आप दो सौ चालीस में बेच रहे थे, दस परसेंट का घाटा हो रहा था, अब वो कह रहा है तीन सौ बीस में बेचो और दस परसेंट घाटा तो एडजस्ट हो ही जाएगा, हो जाएगा, और बीस परसेंट का लाभ एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो ये वाली बात है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह डिस्कस करेंगे, बने रहिए। लास्ट में एक ऐसा भी सवाल है जो आपको फंसा सकता है, इसीलिए हम आपसे कह रहे हैं थोड़ा सा इंतजार करिए, आपको धैर्य रखना है, मन पर काबू रखना है कि मन भागने ना लगे कि अरे अब तो आ गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यही मन आगे गड़बड़ा जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, चावल को पाँच दशमलव चार रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचने पर, यानी कि पाँच दशमलव चार जीरो रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचने पर, हमें इससे रुपए प्रति किलोग्राम से कोई लेना देना नहीं है, बस आप ध्यान रखो ये सेलिंग प्राइस है, इतना ध्यान रखो। ठीक है, बेचने पर दस परसेंट का घाटा होता है। अरे भाई सेलिंग प्राइस पर दस परसेंट घाटा रहा है तो सौ ऊपर और नब्बे नीचे रहेंगे। ठीक है, अब ये पूरा सीपी बन चुका है, इतना हमें याद हो चुका है। ठीक, अच्छा दस परसेंट घाटा होता है तो बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए किस दर से बेचे? सीपी पर बीस परसेंट का लाभ लेना, एक सौ बीस बटे सौ करो भाई, सौ से सौ कटा, ज़ीरो ज़ीरो कटा, तीन तीन नौ, तीन चौकू बारह। अब आप तीन से इसको काट दो, तीन से काटोगे तो तीन एक कम तीन, बचे दो, तीन अठे चौबीस, और ये वाला ज़ीरो और एक अंक जो दशमलव है वो हम लोग यहाँ पर लगाएँगे इसके बीच में, ठीक है। सब कट गया, ऊपर चार बचा, तो अठारह चौकू बहत्तर होते हैं, और ये ज़ीरो लगाएँगे यहाँ पर, और ये जो दशमलव है वो यहीं पर लगाएँगे, यानी कि कितने में बेचोगे, सात सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम इसका राइट आंसर हो जाएगा, सात दशमलव दो जीरो, ठीक है, सात सौ बीस नहीं, सात दशमलव दो जीरो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका सेलिंग प्राइस, यानी कि सेलिंग प्राइस दिया गया था, सेलिंग प्राइस पूछ रहे हैं, इसको शॉर्ट ट्रिक में भी अप्लाई कर सकते हो, पाँच दशमलव चार जीरो, ठीक है, नब्बे गुणे एक सौ बीस, मतलब जो दूसरी बार बोल, बोला गया था वो था एक सौ बीस, जो सेकंड टाइम बोला गया था, ठीक है। चलो सॉल्व कर लेना इस चीज को, राइट आंसर है सात दशमलव दो जीरो, क्वेश्चन नंबर सत्रह, ठीक है। ध्यान समझो, एक वस्तु को उन्नीस दशमलव पाँच जीरो रुपए में बेचने पर, तो ध्यान रखना है उन्नीस दशमलव पाँच जीरो में बेचने पर, मतलब ये सेलिंग प्राइस है, बेचने पर एक दुकानदार तीस परसेंट का लाभ कमाता है। ये सेलिंग प्राइस पर तीस परसेंट का लाभ कराओ, कोई मार डाले तो सौ ये नीचे ना ले जाना, ऊपर ले लेना सौ जो है जब आपको विक्रय मूल्य दिया गया हो, और तीस परसेंट का लाभ लेना, इसलिए हम लोग जोड़ देंगे एक सौ तीस गुणे, ये पूरा अब सीपी बन चुका है, अब जो है लेथन करने की कोई जरूरत नहीं है। तो अब चालीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए, यानी कि एक सौ चालीस बटे सौ, तो जीरो से दो जीरो कट गए, जीरो जीरो कट गया, अब तेरह से ये पक्का कट जाएगा, तेरह कम तेरह बचे छः, तेरह पचे पैंसठ, और ये वाला जीरो लगा दो, दो अंक का दशमलव यहीं रख दो, ठीक है, ऊपर बचा चौदह, यानी कि हम लोगों को गुणा करनी है एक दशमलव पाँच जीरो की और चौदह के साथ में, इस एक दशमलव पाँच जीरो का जीरो ऐसे लिख लो, ठीक है, और चौदह पंचे सत्तर का जीरो ऐसे लिख लो, चौदह एकम चौदह और सात इक्कीस, ठीक, दो अंक बाद दशमलव था, वो दो अंक बाद दशमलव लगाओ पीछे से ये, तो इक्कीस दशमलव जीरो जीरो का मतलब होता है इक्कीस, यानी कि इक्कीस रुपए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विक्रय मूल्य कितना जो है, अच्छा आपसे ये पूछा गया है कमाने के लिए वह विक्रय मूल्य में कितनी वृद्धि करे, तो विक्रय मूल्य में वृद्धि पूछी गई, पहले कितने में बेच रहे थे उन्नीस दशमलव पाँच जीरो में, तो कितनी वृद्धि हुई है कैसे पता करोगे, घटा के, तो अब कितने में बेच रहे हो, इक्कीस रुपए में बेच रहे हो, घटा दो उन्नीस दशमलव पाँच जीरो घटा दो तो जीरो जीरो कट जाएगा, तो दस में से पाँच जाएगा पाँच, यहाँ फिर बचेगा दस में से नौ जाएगा एक, और यहाँ एक में से एक जाएगा जीरो, ये दशमलव यहीं रह जाएगा, मतलब वृद्धि कितने की हुई है, एक दशमलव पाँच जीरो की वृद्धि हुई है, यानी कि कह लीजिए डेढ़ रुपए की वृद्धि हुई है। ये सवाल बहुत ही खतरनाक था, कई बार चूक जाते अगर इस सवाल को सही ना पढ़ते कि ये सवाल कह रहा था कि उन साढ़े उन्नीस रुपए में एक वस्तु बेचने पर हमको तीस परसेंट का लाभ होता है, हम चाहते हैं चालीस परसेंट का लाभ हो, तो कितने रुपए की वृद्धि करें, कितने रुपए की, कितने में बेचे, ये नहीं कितने रुपए की वृद्धि करें, तो रुपए की करो डेढ़ रुपए की, कितने में बेचे तो बेचो इक्कीस रुपए में। वृद्धि कैसे पता चलेगी, वृद्धि ऐसे पता चलेगी, पर अब तुम कितने में बेच रहे हो, पहले कितने में बेच रहे थे, पहले बेच रहे थे साढ़े उन्नीस में, अब बेच रहे हैं इक्कीस में, तो कितने की वृद्धि हुई है, डेढ़ रुपए। कैसे पता चला, इक्कीस में साढ़े उन्नीस घटा दिए, डेढ़ रुपए की वृद्धि आ गई हमारे हाथों में, ठीक है। चलो बहुत अच्छा सवाल था। क्वेश्चन नंबर अब अठारह डिस्कस करेंगे, जो कि आपको बहुत खतरनाक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर अठारह, हाँ सोलह दशमलव सोलह दशमलव आठ जीरो प्रति रुपए खिलौने के भाव से बेचकर एक व्यक्ति दस परसेंट हानि होता है। तो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग जो कहा गया वो करेंगे। सोलह दशमलव आठ जीरो, ठीक है, रुपए प्रति खिलौने के भाव से बेचकर एक व्यक्ति दस परसेंट हानि होती है। तो कह रहे हैं ठीक, तो सोलह दशमलव आठ जीरो में बेचने पर एक व्यक्ति को दस परसेंट की हानि होती है। तो आप बेचने पर है मतलब सेलिंग प्राइस है तो सौ तो ऊपर ही रहेगा, दस परसेंट हानि है तो नब्बे गुणे। अब कहा जा रहा है कि बीस परसेंट लाभ पाने के लिए वह खिलौना किस भाव से बेचे। बीस परसेंट का लाभ लेना है क्रय मूल्य पर, यानी कि एक सौ बीस बटे सौ हो जाएगा। ये चीज़ समझो, सौ से सौ कटा। अच्छा, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यही फॉर्मेट लगे एक बार, हाँ नहीं, थोड़ा पूरा समझ के समझना, ये कोई फॉर्मेट ना अपना लेना। जीरो जीरो कट जाएगा, तीन तीन नौ, तीन चौको बारह, तीन से काट दो तिपच पंद्रह, बचा एक तीन छः अठारह। ये वाला जीरो लिख लो, ये दो अंक बाद दशमलव लगा दो, ठीक है। अब गुणा कर लो तो ये जीरो जीरो ऐसे रहेगा, चार से गुणा करोगे तो छः चौक चौबीस के चार हासिल लगे दो, चार पंचे बीस और दो बाईस, दो अंक बाद दशमलव लगाना है तो बाईस दशमलव चार जीरो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ये तो आसान था, उन्नीस नंबर देखिए कितना खतरनाक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस देखिए, कह रहे हैं एक रेडियो पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया, यदि वह छह सौ रुपये में बेचा जाता तो बीस परसेंट का लाभ होता, तो रेडियो का लागत मूल्य बताइए। अब इसमें बच्चे गड़बड़ कर लेगा, कर लेगा पक्का। देखो एक रेडियो पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचा गया, बेचने दो, हमें क्या मतलब है। यदि वह छह सौ रुपये में बेचा जाता तो बीस परसेंट का लाभ होता। यहां समझना, कह रहे हैं छह सौ रुपये में बेचा जाता मतलब ये सेलिंग प्राइस है, तो बीस परसेंट का लाभ होता, बीस परसेंट का लाभ। तो ध्यान देना, और हमसे पूछा गया ये भी तो देख लो, तो रेडियो का लागत मूल्य पूछा है। लागत मूल्य का मतलब हमसे सीपी पूछा गया, और अभी जितने भी पीछे सवाल करे हैं उसमें एसपी देकर एसपी पूछते थे, लेकिन यहाँ एसपी देकर सीपी पूछ रहे हैं, गड़बड़ कर लोगे। तो ये सेलिंग प्राइस छह सौ रुपये है, अब आपको सीपी बताना है, और बच्चे उसी ट्रेंड पर धमाधम धमाधम लगाते चले जाओ, धमाधम गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखना है, अब वो ट्रेंड नहीं अपनानी है कि जो है बिना देखे कुछ भी बोल लो। तो छः सौ रुपये में बेच रहे हो तो छः सौ रुपये यहाँ लिखो, और बीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो सेलिंग प्राइस पर लाभ कैसे लोगे, तो सौ ऊपर लेंगे, बीस परसेंट का लाभ एक सौ बीस। अच्छा, इसके बाद में कुछ नहीं करना है, इसके बाद में वो, वो जो पहले लाइन कही है ना पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया, वो पता नहीं किस मूल्य पर बेचा गया, फर्जी लाइन है, तो हमसे क्रय मूल्य पूछा गया था। अगर आप इस, अगर आप वो पंद्रह परसेंट ऐड कर दोगे इसमें तो वो फिर सेलिंग प्राइस बन जाएगा, क्योंकि ये पूरा क्रय मूल्य।
अगर आप फिर वो 15 परसेंट लाभ इस पर जोड़ दोगे जो सवाल ने कहा है, तो ये सीपी से फिर एसपी बन जाएगा। चूंकि एसपी हमसे पूछा नहीं गया, हमसे पूछा गया सीपी, इसलिए अब हम इसको कुछ नहीं छेड़ेंगे। तो जीरो से जीरो काट देंगे, बारह पंचे साठ और पाँच गुणे सौ पाँच सौ हो जाएगा। देखो बहुत लोग कहते हैं पाँच सौ, पाँच सौ नहीं होते, पाँच सौ होते हैं, ये चीज़ ध्यान रखो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो चलिए बस ये चीज़ आपको समझनी थी, अंधा तुक्की में काम नहीं चलाना है, ठीक है। चलो अगला सवाल हम देते हैं क्वेश्चन नंबर 20, वो आपके लिए है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इतने सारे क्वेश्चन हमने आपको प्रैक्टिस करा दिए हैं। क्वेश्चन नंबर 20 आप हमें बताइए कमेंट बॉक्स में, पढ़ देते हैं हम। एक व्यक्ति ने एक वस्तु को 25% हानि पर छः सौ छः हज़ार सात सौ पचास रुपये में बेचा, यदि वह पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता तो उसे विक्रय मूल्य कितना होता है? ध्यान से बताना इस क्वेश्चन को। करें एक व्यक्ति ने एक वस्तु पच्चीस परसेंट की हानि पर छः हज़ार सात सौ पचास रुपये बेच दी, यदि वह पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता तो उसका विक्रय मूल्य कितना होता? तो विक्रय मूल्य पूछा गया, सीपी नहीं, तो वही पुराना वाला फंडा लगेगा। चलो हिंट दे दिए, ठीक। थैंक यू, मिलते हैं इस लेक्चर में, मतलब अगले लेक्चर में, ठीक है। अभी इस लेक्चर में क्या मिलेंगे, ठीक है। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप सभी लोगों से उम्मीद है कि आप लोग सभी लोग दबाकर खूब शेयर करेंगे और अपना जल्दी से जल्दी जो टारगेट हमने हंड्रेड के का बनाया है वो फटाफट पूरा करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू, फटाफट अपने मेहनत करते रहिए और किसी को कोई समस्या हो और हमसे पूछो आराम से, खूब दबा के मेहनत करो, ओके।